ये वास्तों में उत्तरब्रदेश के पसुधन के संग्रक्षन और संबर्धन का एक नए अध्याय की शुरुवात है। टॉल फ्री नंबर पर कॉल करके इन सेवाओं को प्राप्त कर सकता है। अक्सर क्या होता था। हम लोग देखते थे इन चीजों को। कोई जानवर बिमार है, कोई गोवन से बिमार है, कोई भैंस बिमार है, कोई बकरी बिमार है। समय पें डॉक्टर नहीं पहुच पाते थे। समय पें सूचना नहीं दे पाते थे। वेटनरी चकिशकों की कमी के कारण अक्सर ये समस्या देखने को मिलती थी। दूसा कहीं पें कोई एक्सिडेंट किसी गोवन से का हो गया। किसी भेंस का हो गया, किसी बकरी का हो गया। समय पें उसको उप्चार की स्वविधा नहीं मिल पाती थी। ये मोबाइल वेटनरी वें अब प्रदेश के पांच जौन में वहाँ पर कमान एंड कंट्रोल सेंटर के माध्यम से संचालित होंगी। प्रदेश के माध्यम से इनकी मॉनिटरिंग होगी। और रियल टाइम मॉनिटरिंग के माध्यम से नकेवल हमें जानने का उसर प्राप्त होगा कि कौन सी जौन में कैसा कारे हो रहा है। बलकि पस्वपालकों के अमुल निधी के माध्यम से उत्तर प्रदेश को एक बार फिर से हम लोग दुख्दुत पादन के नंबर एक ही नहीं बलकि इससे भी कई आगे बढ़ करके लाखों लोगों के जीवन में प्रिवर्टन लाने का कारे कर पाएंगे। इस सच्पुच पसुधन के छेत्र में एक नए युक का सुथरपात होने जा रहा है। और मैं इसके आधने प्रदान मंत्री जी के प्रती हिर्दे से आभार बेक्ट करता हूँ। हम लोगों ने पिछले छे वर्ष के अंदर आधने प्रदान मंत्री जी के मारुक दर्शन में उनकी पेड़ना से उत्तर प्रदेश के अंदर गोवन्स के संग्रक्षन और उतके संबर्धन के लिए ने एक प्रियास की। अनदाता किसानों के जीवन में प्रिवर्टन हो उनकी आमदनी कई गुना बढ़े इसके लिए तो प्रियास हुए ही। लेकिन साथ साथ अनदाता किसानों की फसलों को भी सुरक्षित रखा जा सके। इसके लिए पुसुधन विभाग के द्वारा अने कारिक्रम प्रारंब की गए। यह कारिक्रमों के अपनी क्लंबी स्रिंखला है। आज भारत सरकार के साथ मिल करके हम लोग नसल सुधार की जिसा में भी एक बड़े अभ्यान को आगे बढ़ा रहे हैं। निरासित गोवंस के संड्रक्षण के लिए 6600 सेदिक निरासित गोवासरे स्थल स्था पित के गए हैं। और मुझे पताते भे प्रसंता है कि प्रदेश के अंदर कुल 12,00,00 निरासित गोवंस हैं। और उन में से 11 लाग के संड्रक्षन की जेमेदारी अकेले प्रदेश सरकार उठा रही है जिसमें प्रती गोवन्स नौसो रुपे महिने देने का कार्य हम लोग करते हैं तीन प्रकार की योजना इसमें हमारी चल लई हैं पहली योजना जो सरकार के दोरा संचालित द्रासित बोव आस्रे स्थलों में जहां पर लगभग दस लाग के आसपास दो वन्स को रख करके उनकी सेवा, उनकी सुरक्सा, उनके संग्रक्सन और उनके संबर्धन के लिए सरकार कारे कर रही है इसमें प्रदेश के अमारे वैटनरी डॉक्टर्स का, राजस्व विभा के कार्मिकों का, जिला प्रसासन का, गराम पंचैतों का, और नगर निकायों का भी एक बड़ा युद्दान उसमें मिलता है दूसरा कारे करम है, जो मुख्यमंत्री सेभागिता योजना, कोई भी किसान अपने घर में चार गोवन से रख सकता है मिलासित गौवासरेस्पल से लेगा, तो हम उसे 900 रुपे प्रति गोवन से प्रति माउपलब्द करवाएंगे हर मेहने उनका भौतिक सत्यापन होगा, और भौतिक सत्यापन के बाद धन्दासी डिवीटी के मात्यम से किसान के खाते में जाएगा तीसरी योजना जो इसमें हम लोगों ने संचालित की है, वह है कुपोसित परिवारों के लिए ब्याईवी गया उपलब्द करवाना, नासित गोवासरेस्पल से बड़े पैमाने पर पुपोसित बच्चे या माताएं जिन परिवारों में हैं, उन्हें भी ये उपलब्द करवाने का कारी वाकुल 11 लाग नासित गोवन्स को इस प्रकार से संक्रक्षन करने का कार्य राज्य सरकार के द्वारा चलाये गया, आदने प्रधान मंत्री जी उत्तरपदेश के अंदर गोवर्धन योजना की सुर्वात भी करवाई, अब उसके मात्यम से उत्तरपदेश के अंदर गोवन्स के द्वारा यानि जो गाय का गोवर है, यहां अत्रिक्त आमदनी का स्रोथ किसानों को लिए बनेगा, बायो फ्यूल की यूनिट लग रही ह और यह कारिक्राम युद्दस्तर पर चल लाए है, गाय के गोवर से आज उत्तरपदेश में कुछ जनपदों ने पेंट बनाने का काम भी किया है, और हमारा प्रयास होना चाहिए किस पेंट को ब्रांडिंग करते वे इसे हम सबसिडी दें और इसको खुब हाइलाइट करे और प्रयास करें कि हर देवस्थलों पर अपने घरों की लिपाई पुताई पर इस पेंट का इस्तमाल करें, राज्य सरकार इसको लेकर के एक नए कारिक्रम को लेकर के आगे वढ़ेगी, और तीसरा जो कारिक्रम हम लोग चलना है कि गंगा जी के तटवर्ती सभी जनपद में लगबत हमारे 27 जनपद गंगा के तटवर्ती जनपद है, इन जनपदों में प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए, अब तक हम लोग प्राकृतिक खेती के लिए और साथ-साथ यहां पर प्रदेश के अंदर हम लोगों ने इस प्रक्रिया को आगे बढ़ान की जिसामें जो कदम बढ़ाएं हैं, इसमें जैविक और प्राकृतिक खेती में अब तक हमारी लगबक सवा लाख हेक्टियर भूमी में वरतमान में एक कारवाई हमारी प्रारम हो चुकी है, और हमारा प्रयास है कि इसमें बढ़ोकत्री हो, इसमें बुंदेलखन के सातों चनपतों को भी हम लोगों ने लिया है, एक देशी नसल की गाय, हमारा ये मानना है कि वहाँ एक वर्स में 30 एकड़ खेती के लिए, पूरी तरह यानि उस खेती को बिसमुक्त बनाने के लिए, फटलाइजार, केमिकल और पेस्टिसाइड, स्वयम, गाय का, गोवर और गाय के मुत्र से उपलब्द हो सकता है, और ये कारिक्रम भी उतस्तरप्र प्रदेश के अंदर प्रारंब हुआ है, वायोवेनों आज का ये कारिक्रम बहुत महित्वपून कारिक्रम है, जैसे कि रुपाला जी ने अपने संबोधन में कहा भी, अनिक योजिनाय प्रधान मंत्र मोदी जी के नित्रतों में देश के अंदर पिछले नौ वर्स के अंदर चली हैं, जिसने देश के प्रतेक नाकरिक के जीवन में ब्यापक प्रिवर्तन करके रखा, देश के अंदर सासन करने का उसर बहुत सारे लोगों को प्राप्त हुआ होगा, बहुत सारे लोगों को प लेकिन उनकी संबेदना जब मनुष्य के प्रति नहीं थी उनकी संबेदना एक मूख जीव के प्रति होगा यह तो कल्पना से भी बाहार है गांधी जी ने अपने जीवन में सत्य अहिंसा और अस्ते को स्थान दिया था उन्होंने हमेंसा इस बात के लिए उनका आग्रा था उनका आग्रा ही सत्याग्रा कहलाया यानि सत्य के मार्ग पर चलने वाला ही सत्याग्रा कर सकता है और सत्य के मार्ग पर चलने वाला कभी सत्याग्रा की बात करे यहां ब्यक्ति के यानि आचन और बिवार आचार और विचार कथनी और करनी दोनों के भेद को बहात स्पष्ट कर दे ताकि ब्यक्ति बोलता कुछ और है करता कुछ और है कोई उसके विस्वास नहीं करे और सत्या ग्रह के मार्ग पर चलने की जो पेड़ना पापु ने दी सार बेवार करता हो वही सत्यागरा है कि लोग तंत्र को कमजोर करने वाले सत्यागरा नहीं कर सकते आकंट भस्ताचार में डूबेवे लोग सत्यागरा नहीं कर सकते मौन जीवों की बात तो दूर मनुस्य के प्रति भी जिनकी संबेदना न हो वह सत्यागरा भी नहीं कर सकते देश को जातिवाद, छेत्रबाद, भासावाद और तमाम बादों में बांटने वाले भी सत्यागरा नहीं कर सकते अपने देश की निंदा करने वाला कभी सत्यागरा नहीं कर सकता भारत को कड़ घरे में खड़ा करने वाला ब्यक्ति और भारत के बहातूर जवानों के प्रति जिनके मन में सरदा और सम्मान का भाव नहीं जो विप्रीद प्रस्थितियों में भी भारत की सीमाओं की रक्सा कर रहे हैं उन जवानों के प्रतिभीत सम्मान का भाव जिस नागरी के मन में नहीं वो सत्यागरह के अगर बात करे तो यह अपने आप में इससे बड़ी बढ़ना और क्या हो सकती है और इसलिए आज जह हम यहाँ पर आये हैं मुझे बताते वे प्रसंता है कि उत्तर प्रदेश सरकार आधने प्रधान मंत्री जी के नित्रत्तों में उन सभी स्कीम को उन सभी योजनाओं को प्रदेश के अंदर प्रभावी ढंग से लागू करने वाले राज्यों में से एक है करीब को बिना भेद भाव के सासन की योजना का लाप राप्त हो नचाने कितने लोगों के जीवन में उसका प्रणाम सामने आया है बिमारियों से लोग मुक्तोय है उनका जीवन स्थर बढ़ा है इस अब लिविंग के स्थर को बढ़ाने में जहां उत्तर प्रदेश ने सफलता प्राप्त की है वहीं उत्तर प्रदेश निवेश के लिए एक बेहतरीन गंतव्य के रूप में इस थापित हो इस अब डूइंग बिसनेस में उत्तर प्रदेश ने एक लंबी छलांग लगा करके आज जो अस्थान प्रप्त किया है वह उत्तर प्रदेश के युवाओं के उज्वल भूस्य को आगे बढ़ाने का एक ससक्त माध्यम बना हुआ है मैं आज के सौसर पर